मुरादबाद के कड़िगर्थाना शेतर में शनिवार रात उस वक्त हंगामा खड़ा हो गया जब रमजान में एक समुदाय के लोगो द्वारा नीजी भवन परिसर में तरावी पढ़ने की जानकारी होने पर दूसरे समुदाय ने विरोध किया जिसकी सूचना मिलने पर एक जुठ हुए रास्ट्री बजवंग दल के पदाधिकारी और कारेकरता उग्रहो उठे जिन्होंने ततकाल स्थानिय पुलिस को मामले से अवगत कराया लेकिन तब तक दोनों समुदाय के लोग आमने सामने आ गए वहीं मौके पर फोर्स की साथ पहुचे पुलिस अधिकारियों ने दोनों पक्षों को किसी तरह शांत कराया साथी दूसरे पक्ष के लोगों को वहां से हटाया वहीं रास्ट्री बजवंग दल के प्रदेश अधियक्ष रोहन सकसेना ने शहर में कोई नई परंपरा नहीं पढ़ने देने का एलान किया ह साथी उन्होंने का कि अपने नीजी भवन परिसर में आयोजन कराने वाले जाकिर हुसेन और वहां तरावी पढ़ने वालों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किये जाने की मांग की है इस जोरान रास्टी बजंग दल ने चेतावनी देती वे का कि अगर पुलिस ने मुकदमा नहीं लिखा तो बड़ा अंदोलन किया जाएगा आपको बता दे कि बड़ी संख्या में पुलिस फोर्स ने तरावी आयोजक स्थल पर चस्पा किये के पोस्टर भी अटवाय साथी शहर में सभी को शान्ती विवस्था बनाय रखने की हिदायत दी वहीं कोई असमाजिक गतिविधी करने पाया जाने पर सक्त करवाई के लिए चिताया फिलहाल शहर में शान्ती विवस्था कायम है आज लाजपत नगर के अंदर ये रस्तोगी इंटर कॉलिज के पास एक जाकिर नाम के व्यक्ति का अपना निजी मकान है उसके अंदर उसके द्वारा मुस्लिम समाज के लोगों को बुलाकर और नई परंपरा डालकर यहां नमाज अदा कराई जा रही है जिसका विरोध इस्थानिये लोगों ने और राश्टिये बजरंगल के कारगटाओं ने सबने मिलकर सामुई ग्रूप से किया है हम कोई भी नई परंपरा नहीं पढ़ने देंगे इस शहर के अंदर आसांती भेलाने वालों पर हमने शुरुबात से कहिए कि मुकदमा लिखा जाए जो लोग सहर की सांती को भंग करना चाहते हैं उन पर मुकदमा लिखा जाए जो भी प्रसासनिक और सासनिक अधिकारी य हमें इस्थानिय लोगों से जानकारी लगी उन्होंने फोटू बताएं उन्होंने फोटू खीच के भेज़े हैं उनके फोटू तक हैं नमाज अधा करने के यह नई परंपरा बिल्कुल नहीं पढ़ने देंगे हम और लाजपद नगर में नहीं पूरे मुरदाबाद में पूरे उत्तर प्रदेश में पूरे देश में नई परंपरा नहीं पढ़ने देंगे इस्थानिय पुलिस ने आके वीडियोग्राफी करी उनसा पुस्ताच करी और मुकदमा पाबंद किया जाएगा हमारी बात हुई है इन पर मुकदमा दर्ज होगा जिन्होंने नई परं परंग दल अंदोलन करेगा